हे गाइज आपका मोस्ट वेलकम है एक और फिर से मेरे चैनल पर और यहां पर मिलेकर आए हूं अनदर पोर्ट रोम का रिव्यू जो कि बिल्कुली लेटेस्ट बीटा पर बेस्ट है और इसके पहले जस्ट मैंने एमाई रोम का ओफिस लेटेस्ट रोम का रिव्यू किया है के साथ आता है जो कि आप लोगा फिवरेट है और साथ से आथ इमाई वाई 11 इंड्राइट 10 का भी अपडेट जी यहां फर्स्ट इमाई वाई 11 इंड्राइट 10 का अपडेट का रिव्यू में आपको प्रवाइट कर दिया है आपने वाच नहीं कहा है तो लिंक मिल जाएग यहां पर आप देख से तो इमाई वाई 11 इस वाई नेम लिखावा है जिनके तुर्वेज मोड किया गया है यानि पोर्ट किया गया है साथ यहां लेटेस्ट बीटा है 9.11.28 का यहां पर इंड्राइट 9.0 का सपोर्ट मिलता है और लेटेस्ट सिक्यूर्टी पैच जो कि 2019. 2019.12.5 का है 4 जोला रेम है और यहां पर रेंको के रेनेल यूज किया गया है ठीक है यह भी फ्लाज साही है बट आप चाहों तो चेंज कर सकते हो यह डिपिंड करते है आपके बेसिक यूज और निट्स के उपर मिगा 11 के साथ साथ SB के भी सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं लेकिन इस अपडेट यानि ब्यूल नमर जो है 9.11.28 इसके साथ क्या-क्या नया आया है इस ब्यूल्ट के अंदर वो चीज़े में आपको एक्स्प्लेइन करने हो लोग तो फर्स्ट आपको देखने को मिलता ह प्राइबेट डी एन इस का फीचर जियां बाकि सारे फीचर्स में आपको पहले वाले वीडियो में बता दिये तो वह सारे अभी भी अवेलेबल है तो आपने ओल्ड अला यानि फर्स्ट अपडेट जो इस वी का था उसने वोच निए तो वाच कर लेना आपको सुंझ में क्या साथ कास्ट माजयस्ट गद्रे ऐसे руки में क्योंकि बारभार वारे सेम केस्मयसट करना वीडियो का खिill Leg यहां पर वह सेर्थ बिंद समय से हैं जो कि पहले वे मिलते वह आरा ला हैं ति यहां पर पlate भी जुड हो कि ऐडखने को नहीं मिलता है लेकिं यहां पर reading mode का मुझे कहीं option देखने को नहीं मिला है क्योंकि reading mode पहले वाले में build में भी नहीं था इन्हीं में सन मिगाई प्रो वाला status bar के अंदर आपको एक नया देखने को मिलता है color notification icon साथ यहां पर जो icon का style change कर सकते हो यहां पर hide कर सकते जीरो मीटर पे और वहां की वही सारे settings और features मिल जाते हैं जो कि मैंने first video में बताया था इसे में one by one explaining करने वाला हूं बस so कर रहा हूं आपको जानने के लिए first video watch करना को लिंक description में है इसके अंदर वह वह सारे चीजा आपको देखने को मिलता है आते हैं notification के अंदर और यहां पर आते हैं हम notification sad तो यहां पर वह सारे चीजे वह ही रखी गिए जबकि एक extra नया features आ है इस build के हिसाफ फे जो कि नहीं यहां नहीं परवाइट किया है नहीं MI room नहीं जबकि EU वाले में था बट EU का अपडेट अभी तक इसके लिए आया नहीं है आएगा तो मैं ट्राइ करूंगा प्रवाइट करने की home and recent पर आते हैं तो यह सारे MI room नहीं परवाले features आपको देखने को मिल जाते हैं लेकिन एक नया option आगया है जो कि so google feed है तो आप जैसे आप जैसे on करते हो आपका home screen पर जो card मिलता है step counters वगेरा का वो आपका Google card के साथ replace हो जाता है लेकिन उसके लिए आपको Google का एक app download करना हो आप प्लेश्टर से आप देखें तो slide नहीं हो रहा है तो आप जैसे उसे download करोगे इस side में आप गोल का card देखने को मिल जाता है तो यहां पे missing है उसके लिए को download करना होगा तभी आप इस features को update कर पाओगे यूज कर पाओगे बाकि यहां पर वही सारे customization मिल जाता है जिसमे app drawer वगरा भी देखने को मिल जाता है तो सेम चीज़े है आए के बार चलते है wall paper theme आपको fully supportable है यहां पर option मिलता है face unlock का fingerprint unlock after reboot यानि अपने phone को restart करते हो तो password entry करने के जो उतनी है आप direct है जो fingerprint करते हुए unlock कर पाओगे vibrate का यह features अभी तक किसी भी रोम में जो की port रोम है workable नहीं मिला है इसके वज़े से यहां पर आपको working नहीं मिलता है तो simply unlock करो और vibrate आपको fill नहीं होगा fingerprint face unlock यह प्रो पर काम करता है यहां पर आपको ultra batty saving को देखने को मिल जाता है apps के नदर एक कमाल का feature देखने को मिलता है वह है apps lock दिया पहले मैं आपको बता दो कि यह feature साब पहले use करते थे अपने home screen के अंदर तो जब भी आपको कोई apps को recent में blur करना होता था तो आप आते थे यहां पे blur app review और अपने apps को select करते हैं जैसे कि आपको default में camera selected मिलता है अगर आप camera को अई से open करोगे उसके बाद आप recent पर जाके इसे on करोगे यह blur मिलता है लेकिन अब एक नया feature साग है apps lock के साथ कि जब आप जो भी application को lock करोगे वह auto recent में blur हो जाएगा और लिखावा आएगा कि यह app से जो locked है जैसे आ यह blur का features home setting के वजय से है और यह features आपके app lock के वजय से है तो नया update आया है जिसके through आप app को lock भी कर पागे और recent में blur भी कर पागे तो combo features आपको मिल जाता है app lock के अंदर जो कि मुझे काफी ज़्यादा कमाल का लगा है additional settings में आपको full screen display का features नहीं मिलता है उसके लिए आपको on करना होगा अपने nap bar को मैंने video दे दिया separate आप उसे watch कर लेना उसके बागी same common features मिलते है screen time के अंदर भी एक features आपको missing मिलता है वो है focus mode के अंदर one minute trial का जिया है जो कि USB ने provide नहीं किया है नहीं MI room ने provide किया था जबकि EU में मुझे देखने को मिला था और सासे pro वाले रोम के अंदर तो यहां पर one minute trial का features भी missing है यहां पर game टरो कि reply second space सबकुछ fully वर के वाल है कोई भी दिक्कत नहीं आता है home screen पर आते हैं तो बागे सब चीजे पहले जैसे ही आपको देखने को मिलता है camera में portrait का bug मिलता है जिसके लिए आपको आना होगा Gcam के ऊपर Gcam Pixel 2 का या Pixel 3 या 4 जो भी आप चाहओ यूज कर सकते हो और उसे portrait पक्लिक कर पाऊगे video recording भी कर पाऊगे दिक्कत नहीं आएगा sometime य प्रेस करता है लेकिन दूसरे टाइम अब ट्राइ करोगे अगर इसके बात करें तो बग आपको एक देखनी को मिलता है वह हाडवेर लाइटनिंग की बट यह भी बग नहीं कि कि इसका patch है जो मैंने option मिल जाता है hold का मिलता है video call का option मिलता है यह सारे option आपके गाया पर रहते हैं तो इसमें आपको बग देखने को मिलता है यानि सिर्फ उसी आपको डाइल पैट पर दिखाए देगा speaker का buttons का एक cut का बाकि दो extra options यहां पर आपको देखने को मिलता है तो प्रोपर तरीके से fixed है फिर भी अगर आपको flashing के बाद problem आती है तो मैंने एक separate video दिया है कि China region को कैसे fix करके Indian region पर इसके अंटू के score की जाए कि अंटू का score कैसा है तो यह performance आपको काफे अच्छी मिलती है 80109 का score मिलता है जिसके साब सब PUBG अगर प्ले कर पागे low graphics के लेकिन रूटेट रभाई क्या कर सकते है सारे पोर्ट रोम आपको रूटेट ही मिलने वाला है अनूट कोई भी नहीं आता है वहाई पर आगर आगे की और बात करें तरहां पे health का apps मिलता है जैसा कि आपको MI watch के अंदर देहने को मिलता था सारी details तो धीर देर बहुत सारे features फोन के अंदर है इंक्लूट किया रहा है जैसे कि वेट हो गया, सिलीप हो गया और ट्रैकिंग अगरा हो गया यह चीज़े मिल जाती है वह यह पर हम आते है अपने clock के अंदर तो यहां पे एक features है जो कि बहुत सारे device को मिला है बट इस sport रोम में हमें रहने को नहीं मिलता ह है वह हमारा bedtime यहां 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 पे एक feature से जो missing है मैं भी देखते हैं कब तक हमें मिल जाता है Redmi Note 4 लेकिन अभी फिलाल के लिए यह नहीं है रही बाद flashing वेट है टो रेटी में आपको बता दिया है उस वीडियो को watch करका flash कर लेना और यहां पे मैंने all detail भी आपको so कर दिया अब आप मुझे बताना यह रोम कैसा लगा आप M.I.Room यूज करना चाहोगे या फिस भी यूज करना चाहोगे या फिस जो Android 10 का मैंने review दिया है MIUI 11 Android 10 का उसे आप यूज करना चाहोगे तो इसी तरह के more interesting video watch करने के लिए every day बस like करना है चैनल को subscribe करना है और notification को enable कर लेना ह ताकि every day आप up to date रहो latest upcoming रोम के साथ और जो पसंद आता है उसे आप यूज कर पाओ so bye bye